और आज दोस्तों डाक्टर अनुग्रह नरायड सिंग से सुरू किया जाए बिहार विभूती जीवन देश की अखंड सुचंता और नौ निर्माड के लिए इन्होंने अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया तो डाक्टर अनुग्रह नरायड सिंग चलिए भाई डाक्टर अनुग्रह नरायड सिंग के बारे में कुछ पॉइंट्स नय सीरे से फिर जानने की कोसित किया जाए तो डाक्टर अनुग्रह नरायड सिंग को अगर देखा जा दोस्तों तो इनका जो संबंद बनेगा इनका जनम औरंगाबाद में हुआ था कहां पर औरंगाबाद में औ यानि बियार के औरंगाबाद च्छतर से ये थे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं 18 जून 1887, यानि 18 जून 181887 को इनका जनम हुआ था, इनका जनम हुआ था, और ये दोस्तों गांधी जी से बहुत ही प्रभावी थे, किस से गांधी जी से बहुत ही प्रभावी थे, गांधी सत्याग्रह से ही गांधी जी के सात्थ जुड़ गज़े थे और गांधी जी के सायोगीयों में इनका नामदर्ज होता है. विसेश तौर से संपुन बियार में अगरडी नामों के अंथरगत इनको समलीद करते हुए यहां से लेकर के चलते हैं जो कि क्या रहते हैं इन को अगर दिखा जांगे बंश 1027 में 227 सुरिक्रिष्न सीझ्ग में स्रीक्रिष्र सिंग स्रीकृ veg Не तुमें क्या बना गया था ने तुमें बियार सरकार का गठन किया गया था तो यह प्रथम उप मुख्य प्रफम उप मुख्यमंत्री के तौर पर भी इन्होंने कार्य किया था तो यह के विधान सभा में अनुगरह नरायर सिंग बियार के पहले उप मुख्यमंत्री बने थे यह यहाँ से द्यान रखना जो कि इनके लिए बिसेस रहता है आपके एक्जाम में बहुत बार पूछा हुआ है ये ध्यान रखना है इनको दोस्तों बिहार बीभूती के नाम से समोधित किया जाता है यानि बिहार बीभूती यानि इनके लिए एक नाम एक सब्द का प्रयोग किया जाता है जैसे स्रेकृष्ण सिंग के लिए आप सब कौन सा सब्द प्रयोग करते हैं उनके लिए आप बियार केसरी सब्द का प्रियोग करते हैं उसी तरह से अगर दिखा जाए तो डाक्टर अनुगरह नरायर सिंग के लिए बियार बीभूती का प्रियोग किया 1880 में दोस्तों अमर प्रिश्ट के अंतरगर्त समलित हैं इनके बारे में भी कुछ विसेस्ट करते हुए यहां से चलेंगे इनको अगर दिखा जाए दोस्तों तो इनका संबंध मनेर मनेर चित्र पटना से था ये ध्यानकना है में वनिसो च्छह में ये चर्चा में आये थे और इसमें दोस्तों इन्होंने All India All India Muslim League All India Muslim League के गठन में महत्व्पूर भूमी का निवाई थी वनिसो च्छह में All India Muslim League के गठन के लिए ये लोग बिसेस्टोड से जाने गए थे इनको अगर दिखा जा दोस्तों तो ये गांधी के समर्थकों में इनका भी नाम दर्ज होता है और ये भी चमपारण सत्याग्रह में गांधी जी के साथ थे यानि चमपारण सत्याग्रह में ये विसेस तोड़ से जाने गए थे इनको अगर दिखा जा दोस्तों तो इनोंने बियार में सिक्षा के च्छतर में विसेस कार किया था सिक्षा के च्छतर में विसेस कार किया था और सभी के लिए हिंदू मुस्लिम सभी के लिए सिक्षा के कार में इनोंने विसेस योगदान दिया था नहीं है कि सिर्फ मुस्लिम समाज के लिए एक कारी किया हो सभी के सिच्छा के विकास की अलग इन्होंने जगाने की कारी करी थी तो बियार में सिच्छा के छितर में दोस्तों इनका नाम बहुत ही अग्रडी होता है इनके नाम के साथ अगर देखा जाए तो बियार बियार ब सदाकत आसरम पठणा में महतपुर भूम का निभाय थी, अस्थापना व ही अंतिम समय में, जानते हैं, अपने जीवन के अंतिमë समय में, डाक्टर राजंद्र प्रशाद भी यहीं पर पहुँचे हुए थे, सदाकत आसरम पटना में ही, तो मौलाना मजहरूल हक द्वारा ही उसको डेवलेट किया गया था ये ध्यान रखना है इसके लाओ दोस्तों गांधी जी ने इनको देश भूशड की उपादी दे रखी थी देश भूशड के नाम से इनको जाना जाता था देश भूशड के नाम से जानते हैं तो देश भूशड सब्द मौलाना मजहरूल हक के लिए ही प्रयोग किया जाता है और इनको ये उपादी महात्मा गांधी से मिली थी इसके महात्मा गांधी से मिली थी ये हां सद्यान रखना इसके लगा मजहरूल हक को अगर दिखा जाये तो ये एक समाचार पत्र भी था जो बहुत ही महत्मूर था समाचार पत्र उसके प्रकासन से भी जुड़े हुए थे देrão मजहरूल हक नहों पौईंट ते चलहा है जो इनके बारे में आपके एक्जाम में लगातार पूछता रहता है इनके बारे में देश भूशरड मोलाना मजहरूल हक जो की भी आर में अनुकरणी है और ये दोस्तों राश्टी अस्तर पर इनका नाम चर्चा में रहता है जो अपने बिहार के लिए एक गौरों की बात है हम सभी को गौरवानवीत करने का एक च्छण ये देते हैं और इन से दोस्तों बहुत डिर सारी प्रेडाएं लेने की आप शकता है कि कैसे सभी को एक साथ लेकर के समरस्ता सामंजस बैठा करके जीवन में आगे बढ़ा जा सकता है ये सिद्ध करके दिखाया था मौलाना मजहरूल हक यूही इनको देस भूसर नहीं कहा जाता है तो ये नाम द्यान रखता है हाँ दा मदर लेंड ये समाचार पत्र है इससे भी इनका नाम जुड़ता है द्यान रखेंगे हो जाएगा तो दोस्तो मौलाना मजहरूल हक यहां से करेंगे स्क्रीन साथ सभी का रखते हुए चलेंगे क्योंकि दोस्तों यह पॉइंट सब आप सब के लिए क्या है खास रहेगा के लियर